Hello friend, welcome to free cooking YouTube channel. Friend, आप हमारे चैनल के होम पेज से प्लेलिस्ट पर जाकर सभी cooking and baking courses courses की सभी रेसिपियां आसान तरीके से देख सकते हैं। आज हम अपने ब्राउनी एंड ब्लोंडीज के कोर्स की तरफ आगे बढ़ते हैं। इस कोर्स की recipe number six sandwich blondies की रेसिपी हम आपके साथ शेयर करने आए हैं। फ्रेंड, सैंडविच ब्लॉन्डीज में आपको अलग अलग लेयर और अलग अलग फ्लेवर देखने को मिलेंगे। फ्रेंड, यहाँ पर हमने अपनी सैंडविच ब्लॉन्डीज को फाइव लेयर में कवर किया है। सैंडविच के अंदर जो हमने लेयर दी है उसका फ्लेवर आपको बहुत ज़्यादा डिलीशियस लगने वाला है। फ्रेंड, हमने यहाँ पर सैंडविच ब्लोंडी बनाने के लिए 250 फिफ्टी कप सेट का मेजरमेंट यूज किया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं टेस्टी टेस्टी सैंडविच ब्लोंडीज कैसे बनाई जाती है। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पर हमने एक पैन में पानी को बॉईल करने के लिए रख दिया था। हमारे पानी में बॉईल आ गया है। अब मैं गैस की फ्लेम को लो कर रही हूँ। फ्लेम को लो करके मैं इसके ऊपर रख रही हूँ एक बड़े साइज का बाउल। अब मैं इस बाउल में डाल रही हूँ छोटे टुकड़ों में कटी हुई वाइट चॉकलेट। इसके बाद मैं डाल रही हूँ मेल्ट अमूल बटर। आप यहाँ पर जमा हुआ अमूल बटर भी ले सकते हैं। अब आपको इन दोनों को मिक्स करते हुए वाइट चॉकलेट को मेल्ट करना है लो फ्लेम पर। वाइट चॉकलेट के मेल्ट हो जाने के बाद मैं ले रही हूँ कंडेंस्ड मिल्क। कंडेंस्ड मिल्क को और सभी इंग्रेडिएंट के साथ अच्छी तरीके से मिक्स करना है। फ्रेंड, कंडेंस्ड मिल्क को मिक्स करने के बाद हम इसमें और शुगर ऐड नहीं करेंगे क्योंकि चॉकलेट और कंडेंस्ड मिल्क अपने आप में बहुत ज़्यादा मीठे होते हैं। फ्रेंड, फ्लेवर देने के लिए अब मैं ले रही हूँ कुकिंग में यूज होने वाला रोज़ वाटर। रोज़ वाटर की जगह आप यहाँ पर रोज़ एसेंस भी यूज कर सकते हैं। अगर आप रोज़ एसेंस यूज कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर रोज़ एसेंस की कुछ ड्रॉप लेनी है। रोज़ वाटर को अच्छे तरीके से मिक्स करना है। आप रोज़ वाटर की जगह वनीला एसेंस का भी यूज कर सकते हैं। फ्रेंड, अब मैं ले रही हूँ पानी। यहाँ पर मैं कम क्वांटिटी में पानी ले रही हूँ। जब हम ड्राई इंग्रेडिएंट में वेट इंग्रेडिएंट मिक्स करेंगे और पानी की आवश्यकता पड़ेगी तब हम उसमें और पानी ऐड करेंगे। ये देखिए फ्रेंड, पानी के मिक्स हो जाने के बाद हमारे सभी वेट इंग्रेडिएंट रेडी हो गए हैं। अब मैं गैस को बंद कर रही हूँ और इस बाउल को एक साइड में रख रही हूँ। अब मैं सभी ड्राई इंग्रेडिएंट को एक साथ मिक्स करूँगी। सबसे पहले मैं ले रही हूँ मैदा। इसके बाद मैं ले रही हूँ बेकिंग पाउडर। बेस को स्पॉन्गी बनाने के लिए मैं ले रही हूँ बेकिंग सोडा। ब्लोंडीज की मिठास को बैलेंस में रखने के लिए मैं ले रही हूँ आधी चुटकी नमक। यहाँ पर मैं घर का बना हुआ आलमंड पाउडर यूज कर रही हूँ। इसके लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं बादाम। बादाम का पाउडर बनाकर मैं इसको ड्राई इंग्रेडिएंट के साथ मिक्स करूँगी। अब मैं अपने इन बादामों को मिक्सी में घुमाकर इसका पाउडर बनाकर तैयार कर रही हूँ। आपके आलमंड पाउडर की कंसिस्टेंसी पाउडर फॉर्म में होनी चाहिए, इसका ऑयल सेपरेट नहीं होना चाहिए। आप यहाँ पर मार्केट में मिलने वाला आलमंड पाउडर भी यूज कर सकते हैं। सभी ड्राई इंग्रेडिएंट को छलनी में डालने के बाद अब मैं इन सबको एक बार छान रही हूँ। ड्राई इंग्रेडिएंट में जो लम्स होंगे वे सब लम्स खत्म हो जाएंगे। ये देखिए फ्रेंड, ड्राई इंग्रेडिएंट को छानने के बाद हमारे जो बादाम के चंक्स रह गए हैं उन बादाम के चंक्सों को मैं इसी बाउल में डाल रही हूँ। सभी ड्राई इंग्रेडिएंट को छानने के बाद इन सबको आपस में मिक्स करना है। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पर हमारे ड्राई इंग्रेडिएंट और वेट इंग्रेडिएंट दोनों रेडी हो गए हैं। अब मैं अपने ड्राई इंग्रेडिएंट को दो बैच में डालकर वेट इंग्रेडिएंट के साथ मिक्स करूंगी। फ्रेंड, आपको यहाँ पर ड्राई इंग्रेडिएंट में आलमंड पाउडर डालना कंपलसरी है। आलमंड पाउडर से आपके बेस में बहुत ही अच्छा फ्लेवर बनकर आने वाला है। फ्रेंड, ड्राई इंग्रेडिएंट को वेट इंग्रेडिएंट में डालने के बाद इन सबको आपस में मिक्स करना है।
फर्स्ट बैच मिक्स हो जाने के बाद अब मैं ड्राई इंग्रेडिएंट का सेकंड बैच डाल रही हूँ और इसको मिक्स करूँगी। फ्रेंड, ड्राई इंग्रेडिएंट को मिक्स करने के बाद मुझे अपने बैटर की कंसिस्टेंसी परफेक्ट दिखाई दे रही है। अगर आपको अपने ब्लोंडीज के बैटर की कंसिस्टेंसी गाढ़ी लग रही है तो आप इसमें और पानी ऐड कर सकते हैं। फ्रेंड, कोई मैदा ज़्यादा पानी लेती है और कोई मैदा पानी कम लेती है। अगर आप अपने बैटर में पानी ऐड कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर हल्का गुनगुना पानी लेना है। आपके अपने बैटर की कंसिस्टेंसी न तो बहुत ज़्यादा लूज और न ही बहुत ज़्यादा थिक होनी चाहिए। ये देखिए फ्रेंड, बेस बनाने के लिए यहाँ पर हमने एट बाय एट इंच का टीन मोल्ड लिया है। इसकी हाइट थ्री इंच है। इसको मैंने बेकिंग पेपर से कवर कर दिया है। बेकिंग पेपर से टीन मोल्ड को कैसे कवर किया जाता है उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। अब मैं अपने इस बैटर को टीन मोल्ड में डालूंगी। बैटर को टीन मोल्ड में डालने से पहले आपको अपने ओटीजी को 10 मिनट के लिए 180 डिग्री पर प्रीहीट होने के लिए रखना है। अगर आपके पास माइक्रोवेव है तो आपको अपने माइक्रोवेव में कन्वेक्शन मोड पर जाकर 180 डिग्री पर 10 मिनट के लिए अपने माइक्रोवेव को प्रीहीट करना है। बैटर को मोल्ड में डालने के बाद आपको इसे स्पैचुला की सहायता से इक्वली चारों तरफ फैलाना है। एंड बैटर को टीन मोल्ड में इक्वल फैलाने के बाद अब मैं इसे बेक करने के लिए रखूँगी। अगर आपका ओटीजी साइज में बड़ा है तो आपको 180 डिग्री पर दोनों कोयल ऑन करके बीच सेंटर पर टीन मोल्ड को रख करके 10 से 15 मिनट के लिए इसे बेक करना है। अगर आपका ओटीजी साइज में छोटा है तो आपको 160 डिग्री पर दोनों कोयल ऑन करके बीच सेंटर पर टीन मोल्ड को रख करके 5 से 10 मिनट के लिए इसे बेक करना है। फ्रेंड, अगर आप अपने बैटर को माइक्रोवेव में बेक कर रहे हैं तो आपको अपने टीन मोल्ड को माइक्रोवेव की रैक के ऊपर रखना है। माइक्रोवेव में कन्वेक्शन मोड पर जाकर 180 डिग्री पर आपको इसे 10 से 15 मिनट के लिए बेक करना है। आपको इसे बेक करने में ओटीजी या माइक्रोवेव में कम या ज़्यादा समय लग सकता है। आपको अपने बेस के हल्के से गोल्डन होने तक इसे बेक करना है। फ्रेंड, सैंडविच ब्लॉन्डीज बनाने के लिए हमारे टीन मोल्ड में बैटर की क्वांटिटी बहुत कम है, इसलिए यह बहुत जल्दी बेक हो जाएगा। इसलिए आपको इसका कलर चेंज होने तक इसे बेक करना है। बेक करते समय जब आपको लग रहा है कि इसका कलर चेंज हो गया तब आपको इसे ओटीजी या माइक्रोवेव में से बाहर निकाल लेना है। फ्रेंड, मेरा ओटीजी प्रीहीट हो चुका है। अब मैं इसे बेक करने के लिए रख रही हूँ। बेक करने के बाद तब मैं आपको दिखाऊंगी। ये देखिए फ्रेंड, हमारा बेस बेक हो गया है। इसका कलर आपको दिखाई दे रहा होगा लाइट गोल्डन। आप अपने बेस को नाइफ़ की सहायता से भी चेक कर सकते हैं कि आपका बेस बेक हुआ है या नहीं। अब मैं इसे पूरी तरीके से ठंडा करने के लिए रख रही हूँ। ठंडा करने के बाद मैं अपने इस बेस को टीन मोल्ड में से बाहर निकालूंगी। गरम गरम बेस को टीन मोल्ड में से बाहर निकालने से आपका बेस टूट जाएगा, इसलिए आपको यहाँ पर जल्दी नहीं करनी है। आपको अपने बेस को पूरी तरीके से ठंडा करने के लिए रखना है। फ्रेंड, कुछ समय में ही मेरा बेस पूरी तरीके से ठंडा हो गया है। अब मैं इसे केयरफुली इस बेस को टीन मोल्ड में से बाहर निकाल रही हूँ। बेस को टीन मोल्ड में से बाहर निकाल कर आपको इसे एक ट्रे पर रखना है, जिससे आपका बेस टूटे नहीं। फ्रेंड, यहाँ पर हमें सैंडविच ब्लॉन्डीज बनाने के लिए बेस की दो लेयर चाहिए। अब मैं अपने बेस की दूसरी लेयर बनाने के लिए अपने इस टीन मोल्ड को बेकिंग पेपर से कवर करूंगी। टीन मोल्ड को बेकिंग पेपर से कवर करके मैं उसी रेसिपी और रेसिपी की क्वांटिटी के साथ बैटर बनाकर बैटर को टीन मोल्ड में डालकर तैयार करूंगी। ये देखिए फ्रेंड, बेस की एक और लेयर बनाने के लिए यहाँ पर हमने उसी फ्लेवर के साथ बैटर बनाकर तैयार कर दिया है। बैटर को हमने टीन मोल्ड में डाल दिया है। अब मैं इसको फिर से बेक करूँगी। फ्रेंड, सैंडविच ब्लॉन्डीज बनाने के लिए अगर आपका ओटीजी बड़ा है और आपके पास एक साइज़ के दो टीन मोल्ड हैं तो आप बैटर में यूज होने वाली रेसिपी की क्वांटिटी को डबल करके एक साथ बैटर बनाकर उसको हाफ हाफ डिवाइड कर सकते हैं और एक साथ बेक कर सकते हैं। बेक करने का टाइम सेम रहेगा। ये देखिए फ्रेंड, सैंडविच ब्लॉन्डीज बनाने के लिए यहाँ पर हमने बेस की सेकंड लेयर को भी बेक कर दिया है। फ्रेंड, जिनके पास छोटे साइज़ का ओटीजी है और टीन मोल्ड भी एक है, वे लोग इस तरीके से सैंडविच ब्लॉन्डीज बनाने के लिए अपने बेस को बेक कर सकते हैं। यहाँ पर हमने उन्हीं लोगों को दिखाने के लिए एक ही टीन मोल्ड से दो बार बैटर बनाकर बेस बनाकर तैयार किया है। अब मैं अपने इस बेस को पूरी तरीके से ठंडा करने के लिए रख रही हूँ। बेस के ठंडा हो जाने के बाद इसके ऊपर की लेयर बनाकर तैयार करेंगे। फ्रेंड, हमारा बेस ठंडा हो गया है। अब मैं बेस के ऊपर की लेयर बनाकर तैयार कर रही हूँ। फ्रेंड, ब्लोंडीज की सेकंड लेयर बनाने के लिए मैं ले रही हूँ मार्गरीन। आप यहाँ पर मार्गरीन की जगह अमूल बटर भी ले सकते हैं। मार्गरीन आप कोई से भी ब्रांड का ले सकते हैं। अगर आपका मार्गरीन या अमूल बटर बहुत ज़्यादा हार्ड है तो आप इसको 10 सेकंड के लिए माइक्रोवेव कर सकते हैं। फ्रेंड, मार्गरीन एक अलग टाइप का बटर होता है जिसको बेकिंग आइटम में यूज किया जाता है। इससे हमारे बेकिंग आइटम की सेल्फ लाइफ बढ़ जाती है। मार्गरीन में मिक्स करने के लिए मैं ले रही हूँ आइसिंग शुगर। आप यहाँ पर आइसिंग शुगर की जगह पाउडर शुगर का भी यूज कर सकते हैं। बस आपको इस बात का ध्यान रखना है, पाउडर शुगर आपकी एकदम बारीक होनी चाहिए। आइसिंग शुगर को थोड़ा थोड़ा करके मार्गरीन में डालना है और स्पैचुला की सहायता से मिक्स करना है। जब हम सारी आइसिंग शुगर को मार्गरीन में मिक्स कर देंगे तब हम इसको बीटर से फेंटेंगे। इस तरीके से आपको थोड़ी थोड़ी आइसिंग शुगर मार्गरीन में डालकर मिक्स करना है। ये देखिए फ्रेंड, हमने अपनी आइसिंग शुगर को मार्गरीन के साथ अच्छे तरीके से मिक्स कर दिया है। आइसिंग शुगर के मार्गरीन में मिक्स हो जाने के बाद अब मैं इसको बीटर की सहायता से फेंटूंगी। पहले आपको बीटर की स्पीड लो रखनी है, उसके बाद हाई करनी है। यहाँ पर हम अपनी मार्गरीन के फ्लफी होने तक यानी कि डबल होने तक इसको फेंटेंगे। फ्रेंड, आप यहाँ पर मार्गरीन की जगह अमूल बटर भी ले सकते हैं। अमूल बटर यूज करने से आपकी सैंडविच ब्लोंडीज की सेल्फ लाइफ कम हो जाएगी। अमूल बटर यूज करने से आप अपनी ब्लोंडी को दो से तीन दिन फ्रिज से बाहर आसानी से रख सकते हैं और फ्रिज में सात से आठ दिन के लिए। मार्गरीन को फ्लफी बनाते समय आपको इसे बीच बीच में स्पैचुला की सहायता से एक जगह करना है। एक जगह करने के बाद आपको इसको फिर से फेंटना है। इस तरीके से आपको इसे तीन से चार बार करना है जब तक आपकी बनाई जाने वाली बटर फिलिंग डबल नहीं हो जाती। कि फ्रेंड, मुझे अपनी मार्गरीन को फेंटते हुए पाँच से दस मिनट हो गए हैं। मेरी मार्गरीन फ्लफ़ी हो गई है। मैं आपको इसका टेक्सचर पास से दिखाती हूँ। आपको हमारी मार्गरीन फ्लफ़ी दिखाई दे रही होगी। मार्गरीन के फ्लफ़ी हो जाने के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ मेल्टेड वाइट चॉकलेट। यहाँ पर हमने अपनी वाइट चॉकलेट को माइक्रोवेव में मेल्ट किया है। आप इसको डबल बॉयलर में भी मेल्ट कर सकते हैं। चॉकलेट के मेल्ट हो जाने के बाद मेल्टेड चॉकलेट को मार्गरीन में डालना है। फीलिंग में मेल्ट चॉकलेट को मिक्स करते समय आपकी चॉकलेट रूम टेम्परेचर पर होनी चाहिए। मेल्टेड वाइट चॉकलेट को बाउल में डालने के बाद इसको अच्छे तरीके से मिक्स करना है। चॉकलेट के मिक्स हो जाने के बाद अब मैं इसको एक से दो मिनट के लिए बीटर की सहायता से फेंटूंगी।
बीटर से फेंटने के बाद मुझे इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा थिक दिखाई दे रही है। अब मैं इसमें थोड़ा सा दूध ऐड करूँगी। यहाँ पर मैंने रूम टेम्परेचर पर दूध लिया है। दूध आपको एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके डालना है और मिक्स करना है। पहले मैं इसमें वन टेबल स्पून दूध डाल रही हूँ और इसको मिक्स करूँगी। फ्रेंड, यहाँ पर आपको अपने मार्गरीन बटर की कंसिस्टेंसी और वेदर को देखते हुए इसमें दूध मिलाना है। अगर आपके यहाँ का वेदर गर्म है तो आइसिंग शुगर के साथ मार्गरीन को फेंटते हुए आपकी मार्गरीन जल्दी सॉफ्ट हो जाएगी। अगर आपके यहाँ का वेदर ठंडा है तो आपकी मार्गरीन थोड़ी सी टाइट रहेगी। फ्रेंड, यहाँ का मौसम ठंडा है इसलिए मुझे अपनी फैटी हुई मार्गरीन की कंसिस्टेंसी अभी बहुत ज़्यादा टाइट लग रही है। मैं इसमें वन टेबल स्पून दूध और डाल रही हूँ। मैंने आपसे पहले भी कहा था कि आपको अपने यहाँ के वेदर को देखते हुए और अपनी फैटी हुई मार्गरीन बटर की कंसिस्टेंसी को देखते हुए इसमें दूध मिलाना है। आपको अपने यहाँ के वेदर के अकॉर्डिंग इसमें दूध कम या ज़्यादा भी लग सकता है। फ्रेंड, अगर आप मार्गरीन बटर की जगह अमूल बटर यूज कर रहे हैं तो आपको इसमें दूध मिलाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, क्योंकि आइसिंग शुगर के साथ अमूल बटर को फेंटा जाता है तो अमूल बटर जल्दी सॉफ्ट हो जाता है। ये देखिए फ्रेंड, दूध के मिक्स हो जाने के बाद हमारी मार्गरीन की कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा क्रीमी हो गई है। ये देखिए फ्रेंड, सैंडविच ब्लॉन्डीज़ के अंदर की फीलिंग स्मूथ और पफ के साथ बनकर तैयार हो गई है। मैं अपने सैंडविच के अंदर इस फिलिंग की दो लेयर दूंगी। फिलिंग की दो लेयर देने के लिए मैं इसको हाफ हाफ टू पार्ट में डिवाइड कर रही हूँ। मैं अपनी इस फिलिंग में अलग अलग दो फ्लेवर देने वाली हूँ। अगर आप अपनी फिलिंग में दो फ्लेवर ना देकर एक फ्लेवर देना चाहते हैं तो आपको इसे टू पार्ट में डिवाइड करने से पहले इसमें रोज़ एसेंस ऐड करना है। आप यहाँ पर रोज़ एसेंस या रोज़ वाटर या फिर वनीला एसेंस मिक्स कर सकते हैं या फिर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और कोई सा फ्लेवर। फ्रेंड, अगर यहाँ पर आप रोज़ वाटर की जगह रोज़ एसेंस यूज कर रहे हैं तो रोज़ एसेंस बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, तो आपको यहाँ पर रोज़ एसेंस की कुछ ड्रॉप मिलानी है। फिलिंग को टू पार्ट में डिवाइड करने के बाद अब मैं इसके ए पार्ट में डाल रही हूँ मैंगो इमल्सन। आप यहाँ पर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कोई सा भी फ्लेवर ले सकते हैं। मैं अपनी इस फिलिंग में हाफ टी स्पून के करीब मैंगो इमल्सन ले रही हूँ। इमल्सन आप यहाँ पर कोई से भी ब्रांड का ले सकते हैं। मैंगो इमल्सन को अच्छी तरीके से मिक्स करना है फिलिंग के साथ। फ्रेंड, आप यहाँ पर मैंगो इमल्सन को स्किप करके यहाँ पर मैंगो एसेंस और येलो कलर भी ले सकते हैं। वन फोर टी स्पून आपको मैंगो एसेंस लेना है और yellow colour one eight teaspoon लेना है। ये देखिए फ्रेंड, मैंगो इमल्सन को मिक्स करने के बाद हमारी मैंगो फ्लेवर वाली फीलिंग बनकर तैयार हो गई है। अब मैं इस फिलिंग को आइसिंग बैग में भरकर तैयार करूँगी। फ्रेंड, हमारा ये टीन मोल्ड जो है वह हाइट में बहुत ज़्यादा बड़ा है। इसकी दो साइड बेकिंग पेपर से कवर हो रही है और दो साइड बेकिंग पेपर साइज में छोटा है। ब्लोंडी बनाने के लिए मैं इसकी दो साइड को ओ एच पी सीट से कवर करूँगी। यहाँ पर मैंने इसी की साइज में ही ओ एच पी सीट को कट कर लिया था। इस तरीके से आपको ओ एच पी सीट लगानी है। आपका बेकिंग पेपर बाहर की साइड आएगा और ओ एच पी सीट अंदर की साइड जाएगी। इस तरीके से आपको टीन मोल्ड की दोनों साइड पर ओ एच पी सीट लगानी है। ओ एच पी सीट के लग जाने के बाद अब मैं मैंगो फ्लेवर वाली फिलिंग को बेस के ऊपर लगा रही हूँ। फ्रेंड, सैंडविच ब्लोंडी बनाने के लिए हमारी फर्स्ट लेयर बेस की थी।
अब मैं सैंडविच बनाने के लिए मैंगो फिलिंग के साथ सेकंड लेयर कवर कर रही हूँ। मैंगो फिलिंग लगाने के बाद अब आपको इसे पैलेट नाइफ की सहायता से चारों तरफ से इक्वल स्प्रेड करना है। मैंगो फिलिंग के स्प्रेड हो जाने के बाद अब मैं इसके ऊपर कलरफुल टूटी फ्रूटी डाल रही हूँ। फ्रेंड, टूटी फ्रूटी ऑप्शनल में आप इसकी जगह चोको चिप्स या फिर चॉप्ड ड्राई नट्स भी डाल सकते हैं। फिलिंग के ऊपर टूटी फ्रूटी डालने के बाद अब आपको स्पैचुला की सहायता से हल्के हाथ से टूटी फ्रूटी को क्रीम के अंदर की साइड प्रेस करना है। ये देखिए फ्रेंड, हमने अपनी टूटी फ्रूटी को फिलिंग के अंदर की साइड प्रेस कर दिया है। अब हम अपनी ब्लोंडी की थर्ड लेयर बनाकर तैयार करेंगे। थर्ड लेयर बनाने के लिए यहाँ पर हमने रेड रोज इमल्सन लिया है। आप यहाँ पर रेड रोज की जगह अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कोई सा भी फ्लेवर ले सकते हैं। फ्रेंड, रोज़ फ्लेवर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, इसलिए आपको यहाँ पर दो से तीन ड्रॉप रोज़ इमल्सन की डालनी है। रेड रोज़ इमल्सन को फिलिंग के साथ अच्छी तरीके से मिक्स करना है। ये देखिए फ्रेंड, हमारी रेड रोज़ फिलिंग बनकर तैयार हो गई है। अब मैं इसको आइसिंग बैग में भरकर तैयार करूँगी। रेड रोज़ फिलिंग को आइसिंग बैग में भरने के बाद अब मैं इस फिलिंग को मैंगो फिलिंग के ऊपर लगाऊँगी। रोज़ फिलिंग को आइसिंग बैग से लगाने के बाद अब आपको पैलेट नाइफ की सहायता से इक्वली स्प्रेड करना है। ये देखिए फ्रेंड, हमने अपने रोज़ फिलिंग को चारों तरफ से इक्वली स्प्रेड कर दिया है। अब हम इसके ऊपर बनाया हुआ दूसरा बेस लगाएंगे। फ्रेंड, आपको अपने बेस के नीचे के baking paper को केयरफुली हटाना है, जिससे आपका बेस टूटे नहीं। baking paper के हट जाने के बाद मैं आपको अपने बेस का टेक्सचर दिखाती हूँ, कितना ज़्यादा स्पोंगी बना है। अब मैं अपने इस बेस को रोज़ फिलिंग के ऊपर रखूँगी। फ्रेंड, tin mold के जिस साइड हमने ओ एच पी शीट लगाई है उस साइड से मैं अपने इस बेस को रखना शुरू कर रही हूँ। आपको दूसरी साइड के baking paper को ध्यान में रखते हुए बेस को रोज़ फिलिंग के ऊपर लगाना है। फ्रेंड, बेस के सेट हो जाने के बाद हमारी ब्लोंडी की फोर लेयर कंप्लीट हो गई है। अब मैं अपने इस बेस के ऊपर फिफ्थ लेयर दूंगी। फिफ्थ लेयर के लिए मैं बनाने जा रही हूँ चॉकलेट गनाश। चॉकलेट गनाश बनाने के लिए मैंने एक पैन में पानी को बॉईल करने के लिए रख दिया था। पानी बॉईल हो गया। अब मैं गैस की फ्लेम को लो कर रही हूँ और इसके ऊपर एक बड़ा कटोरा रख रही हूँ। अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ वाइट चॉकलेट। यहाँ पर आपको वाइट चॉकलेट को एकदम छोटे छोटे टुकड़ों में कट करना है। फ्रेंड, यहाँ पर हमने मोडे ब्रांड की वाइट चॉकलेट ली है, आप कोई से भी ब्रांड की चॉकलेट ले सकते हैं। अब आपको अपनी वाइट चॉकलेट को लो फ्लेम पर मेल्ट करना है। चॉकलेट आपकी जितनी ज़्यादा चॉप्ड होएगी उतनी ही जल्दी मेल्ट होएगी। ये देखिए फ्रेंड, हमारी चॉकलेट मेल्ट हो गई है, लेकिन इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा थिक है। चॉकलेट हमारी गर्म हो गई है। अब मैं गैस को बंद कर रही हूँ और इसे लूज करने के लिए इसे पैन के ऊपर से हटा रही हूँ। अब मैं अपनी गरम गरम चॉकलेट को स्पैचुला की सहायता से लगातार चलाते हुए इसे लूज और स्मूथ करूँगी। ये देखिए फ्रेंड, चॉकलेट को पाँच से दस मिनट लगातार चलाते हुए हमारी चॉकलेट की कंसिस्टेंसी स्मूथ हो गई है और हमारी चॉकलेट रूम टेम्परेचर पर आ गई है। चॉकलेट के रूम टेम्परेचर पर आ जाने के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ अमूल क्रीम। फ्रेंड, चॉकलेट में अमूल क्रीम मिलाते समय आपकी अमूल क्रीम रूम टेम्परेचर पर होनी चाहिए। अमूल क्रीम और चॉकलेट को आपस में अच्छे तरीके से मिक्स करना है। फ्रेंड, चॉकलेट गनाश बनाते समय आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपकी अमूल क्रीम और मेल्ट चॉकलेट रूम टेम्परेचर पर होने चाहिए। ये देखिए फ्रेंड, चॉकलेट और क्रीम के मिक्स हो जाने के बाद हमारी चॉकलेट गनाश बनकर तैयार हो गई है। अब मैं अपनी चॉकलेट गनाश को बेस के ऊपर डाल रही हूँ। अगर आप अपनी चॉकलेट गनाश में फ्लेवर देना चाहते हैं तो आप इसमें फ्लेवर भी दे सकते हैं।
आप अपनी चॉकलेट गनाश में इमल्सन या फिर अलग से कलर और एसेंस दोनों मिला सकते हैं। यहाँ पर मैं अपनी चॉकलेट गनाश को बिना फ्लेवर के चॉकलेटी फ्लेवर में रख रही हूँ। चॉकलेट गनाश को पैलेट नाइफ की सहायता से इक्वली चारों तरफ फैलाना है। चॉकलेट के सेट होने से पहले आपको यह काम जल्दी जल्दी करना है। चॉकलेट गनाश के चारों तरफ फैल जाने के बाद इसके सेट होने से पहले हम इसके ऊपर डाल रहे हैं चॉप्ड किया हुआ पिस्ता। फ्रेंड, पिस्ता ऑप्शनल में आप इसकी जगह कोई सा भी नट्स ले सकते हैं। पिस्ता लेने के बाद अब मैं इसके ऊपर ले रही हूँ डेकोरेशन के लिए ड्राई रोज़ पेटल। यहाँ पर हमने ड्राई रोज़ पेटल को छोटे छोटे पीस में कट कर दिया था। फ्रेंड, अगर आपको अपनी सैंडविच ब्लोंडी को कलरफुल बनाना है तो आपको यहाँ पर लेनी है tutti frutti. Tutti frutti optional में आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। टूटी फ्रूटी लेने के बाद अब मैं ले रही हूँ brown rice crisp. Brown rice crisp को स्किप करके आप यहाँ पर डार्क चोको चिप्स भी ले सकते हैं। फ्रेंड, हमने यहाँ पर जितने भी डेकोरेटिव पार्ट्स लिए हैं ये सब ऑप्शनल में है, आप इन सबको स्किप भी कर सकते हैं। डेकोरेटिव पार्ट्स यूज करने से हमारी सैंडविच ब्लोंडी और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल बनकर तैयार होएगी। फ्रेंड, अगर आप ब्राउन राइस क्रिस्प यूज कर रहे हैं तो आपको अपने ब्राउन राइस क्रिस्प को हल्का सा रोस्ट करना है, जिससे आपको अपनी सैंडविच ब्लोंडी को बाइट करते समय क्रंची फ्लेवर आए। डेकोरेटिव पार्ट्स को गनाश के ऊपर डालने के बाद आपको इसे स्पैचुला की सहायता से हल्के हल्के हाथ से प्रेस करना है। ये देखिए फ्रेंड, अलग अलग फ्लेवर में हमारी सैंडविच ब्लोंडीज बनकर तैयार हो गई है। अब मैं अपनी इस ब्लोंडी को फ्रिज में सेट होने के लिए रखूँगी। फ्रिज में मैं इसे एक से दो घंटे के लिए सेट होने के लिए रखूँगी। अब मैं इसे फ्रिज में सेट होने के लिए रख रही हूँ, तब उसके बाद आपको दिखाऊंगी। ये देखिए फ्रेंड, हमारी ब्लोंडी फ्रिज में रखने के बाद सेट हो गई है। ब्लोंडी को मोल्ड में से बाहर निकालने से पहले मैं इसके साइड की ओ एच पी शीट को बाहर निकाल दूँगी। ओ एच पी शीट के निकल जाने के बाद अब मैं अपने इस ब्लोंडी को मोल्ड के अंदर से बाहर निकाल रही हूँ। ब्लोंडी को मोल्ड में से निकालते समय आपको केयरफुल रहना है, जिससे आपकी ब्लोंडी टूटे नहीं। अगर आपकी ब्लोंडी फ्रिज में रखने के बाद पूरी तरीके से सेट हो गई है तो यह मोल्ड में से आसानी से बाहर निकल कर आ जाती है। ब्लोंडी को मोल्ड में से बाहर निकाल कर आपको इसके साइड के पेपर को हटाना है। फ्रेंड, अब मैं अपनी ब्लोंडी की इक्वल पीसों में कटिंग कर रही हूँ। ब्लोंडी के पीसीज का साइज छोटा या बड़ा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कैसा भी रख सकते हैं। फ्रेंड, ब्लोंडी को कट करते समय अगर आपकी चॉकलेट की लेयर बहुत ज़्यादा हार्ड हो रही है तो आपको अपनी ब्लोंडी को कट करने से पहले ब्लोंडी को फ्रिज में से निकाल कर दस से पंद्रह मिनट के लिए रखना है। दस से पंद्रह मिनट रखने के बाद तब आपको अपनी ब्लोंडी को कट करना है। यहाँ पर मैं अपनी ब्लोंडी के कुछ पीस स्क्वायर रखूँगी और कुछ पीस को ट्रायंगल शेप दूंगी। फ्रेंड, आप अपनी सैंडविच ब्लोंडीज को फ्रिज से बाहर सात से आठ दिन और फ्रिज में दस से पंद्रह दिन आसानी से रख सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड, हमने अपनी ब्लोंडीज की कटिंग कर दी है। आपको हमारी ब्लोंडीज में अलग अलग लेयर दिखाई दे रही होंगी। ये देखिए फ्रेंड, हमने अपनी सैंडविच ब्लोंडीज की प्लेटिंग कर दी है। अगर आपको हमारे ब्राउनी एंड ब्लोंडीज के कोर्स में सैंडविच ब्लोंडी की रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इस रेसिपी की वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बराबर में बने बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। बेल आइकन को दबाने से आपको हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलने वाला है। अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप इस वीडियो के नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में आप अपने डाउट्स को शेयर कर सकते हैं। सैंडविच ब्लोंडीज की रेसिपी को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इस कोर्स की recipe number seven new flavour new तरीके से बनी ब्राउनी एंड ब्लोंडीज की रेसिपी हम आपके साथ जल्दी ही शेयर करने वाले हैं। ओके फ्रेंड, फिर मिलेंगे। Bye bye.